आपकी घंटी करते रहते हो, मेरे को लगता है फिर आप ही इधर ही पेशेंट ही देखोगे क्लिनिक में, भूल जाओगे दिल्ली एमओएस के एमओएस की चेयर पे बैठना।
आपकी घंटी मतलब किसको बोल रहे हैं?
वो डेली वेजर को बोलते हैं, वो वेजर को बोलते हैं, वो वेजर को बोलते हैं।
अपने
वो आप, आप आपने गले में डाली तो आपने इलेक्शन नहीं लड़नी चाहिए थी, आपने डॉक्टरी करनी चाहिए थी। हॉस्पिटल में रहते डॉक्टर पेशेंट चेक करते। अगर आपको पाप की घंटी के लिए इन लोगों ने जो आप जिनको आप पाप की घंटी, इन्होंने ही आपको दिल्ली का रास्ता दिखाया है।
Dailywages अपनी समस्याओं को लेकर ना जाने किस किस दरवाजे को उन्होंने खटखटाया होगा। लास्ट उनके पास एक दरवाज़ा बचा था, वो दरवाज़ा था लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब का, क्योंकि कहीं ना कहीं उनको उम्मीदें थी कि अब उनकी बात को वहाँ पर ज़रूर सुना जाएगा। पर क्या उनको लगता है कि उनकी बात को सुना समझा गया है या उनको फिर आश्वासन ही दिया गया है? पहले ये बात जान लेते हैं, उसके बाद उस बात पर भी चर्चा होगी कि लगातार डॉक्टर जितेंद्र सिंह द्वारा एक बात कही जा रही है, क्या वो सही या गलत? अ, सर, आप गए, आपकी बातचीत हुई, क्योंकि रविंद्र रैना ने हमारे सामने ही ये बात कही थी कि आपको हम लेके जाएंगे लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब के पास। क्या आपकी बात वहाँ पर पूरी बात हुई है, क्या हुई है, अब वो बता दीजिए।
जब हमारी एलजी साहब से बात हुई, कम से कम एक सवा घंटा बात हुई, जहाँ तक उनको डाउट था कि एक लाख साठ हज़ार लोगों के लिए, जहाँ तक जितेंद्र सिंह जी भी बोल रहे थे, ऐसा कुछ नहीं था। हमने प्रिंसिपल उन्हें मनवाया और हमने उनको ये भी बताया कि 2014 का एक कैबिनेट का आर्डर है, कैबिनेट को अप्रूवल दिया है कि साठ हज़ार नौ सौ नौ लोग हैं ऑल डिपार्टमेंट में। जितेंद्र सिंह जी की मेरे को समझ नहीं आ रही कि बार बार बोलते रहते हैं कि पाप की घंटी, पाप की घंटी। अगर आपको वोट दिए हैं तो उन पाप की घंटियों ने वोट नहीं दिए हैं, आपको वोट हम लोगों ने दिए हैं।
पाप की घंटी मतलब किसको बोल रहे हैं?
वो डेली वेजर को बोलते हैं।
अपने
वो बोलते हैं जब बाकी सरकारों की पाप की घंटी है जो हमारे गले में आकर पड़ गई है। आपके गले में अगर आप, आप आपने गले में डाली तो आपने इलेक्शन नहीं लड़नी चाहिए थी, आपने डॉक्टरी करनी चाहिए थी। हॉस्पिटल में रहते डॉक्टर पेशेंट चेक करते। अगर आपको पाप की घंटी के लिए इन लोगों ने जो आप जिनको आप पाप की घंटे, इन्होंने ही आपको दिल्ली का रास्ता दिखाया है। आपने कहीं जाकर केरला से वोट नहीं लिए हैं, ना दिल्ली से वोट लिए हैं, आपको जम्मू कश्मीर के लोगों ने वोट दिए हैं। आप जिनके लिए बोलते रहते हो कि मैं साची बात बोलता हूँ, जिन लोग पाप की घंटी हैं हम इनका काम करेंगे, जैसे सिर्फ एक जुमलेबाजी करते हैं दिल्ली बैठकर, और इन्होंने अगर कोई काम करना होता तो जी आज भी कर सकते हैं। ऐसे ट्वीट करते रहते हैं कि मैंने वो कर दिया, मैंने वो क्या कर दिया, इन्होंने कुछ नहीं किया। सिर्फ ये दूसरी जो सरकारों के ऊपर जिन लोगों ने लगाए हैं, अगर उनके ऊपर ये ब्लेम करते रहेंगे कि जो उनकी पाप की घंटी है, ये उनकी पाप की घंटी है, तो फिर इसका मतलब उनकी पाप की घंटी के लिए हमने उनको दिखा दिया था। जब हमने उनको जिताया तो उनको जिन्होंने पाप की घंटी के लिए जो बोल रहे वो आज सरकार से बाहर बैठे हैं लोग दस साल से लगातार। आप ही पहुंच रहे हो बार बार दिल्ली में PMO हाउस में, कोई और नहीं। अगर आप ऐसे ही पाप की घंटी करते रहते हो, मेरे को लगता है फिर आप भी इधर ही पेशेंट ही देखोगे क्लिनिक में, भूल जाओगे दिल्ली एमओएस के एमओएस की चेयर पे बैठना, आप ऐसा बार बार बोलोगे तो।
आप सबसे बड़ी बात यह है कि लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से क्या बातचीत हुई आपकी, क्योंकि जिस तरह से आपने कहा कि अप्रॉक्सीमेटली डेढ़ घंटा आपकी बातचीत हुई है, तो क्या आपकी बात को सुना समझा गया या फिर ये कहा गया कि नहीं अब आपकी जॉब को रेगुलर कर दिया जाएगा?
जब हमारी उनके साथ बात हुई तो हमने उनको बताया कि सर 2014 का जो ऑर्डर है उसमें सिर्फ साठ हज़ार नौ सौ नौ, उन्होंने प्रिंसिपल ही मान लिया। उन्होंने फिर हमें इतना तक बोला कि मैं इनको एकदम से नहीं कर सकता, लेकिन मैं फेस मैनर में ज़रूर करूँगा।
उन्होंने जब फेस मैनर की बात की, हमने बोला ठीक है फेस मैनर में करना, कुछ तो कीजिए। उन्होंने बोला इस टाइम मॉडल मॉडल कोड लगा है, जैसे ही ये छब्बीस को या चौबीस को खत्म होगा उसके बाद मैं आपको रेगुलराइजेशन पॉलिसी के एक आर्डर निकाल दूंगा। लेकिन आज तक हमने देखा कि डीडीसी इलेक्शन भी इन लोगों ने जीत ली, लेकिन आज तक एलजी साहब को मेरे को समझ नहीं आ रही है क्या कर रहे हैं क्या नहीं, आज तक तो ये कुछ कर नहीं रहे हैं। इसीलिए हमने अब ये डिसाइड किया All Department Casual Labour United Front ने कि पंद्रह तारीख को इनको याद दिलाने के लिए हम एक दिन का फिर से एजिटेशन करेंगे प्रेस क्लब में, All Department Casual Labour United Front.
क्या इसके बाद एजिटेशंस आपकी जिस तरह से पहले स्टार्ट होती थी, अलग अलग जितने भी मंत्रियों के घरों के बाहर जाकर, चाहे शमशेर सिंह मन्हास हों, चाहे जुगल किशोर शर्मा हों, इनके घरों के बाहर जाकर आपने प्रोटेस्ट किए हैं, क्या अब वैसे ही दोबारा शुरू होगी या फिर आप कहीं पर्टिकुलर जगह पर बैठ के करेंगे?
नहीं नहीं, जैसे हमने आपको पहले दिखाया था वही रोड शो आएगा। जब हम आपस में बैठकर पूरी मीटिंग करेंगे उसके बाद हम फिर से मीडिया में ब्रीफ करेंगे कि जो हमारी जो आगे की रणनीति होगी वो क्या होगी। अगर देखो वोट इनको दिए तो फिर हक भी तो उनसे ही बनता है। कहीं बाहर के पाप की घंटी तो इन्होंने डाल ली अपने गले में। अगर ये पाप की घंटी है तो पाप की घंटी उतार क्यों नहीं रहे हैं? अगर खजाने जितेंद्र सिंह जी के लिए इतने बड़े बड़े खुले हैं जम्मू कश्मीर के लिए, क्या एक साठ हज़ार नौ सौ नौ लोगों के अलग से पैकेज नहीं मिल सकता क्या? कितना पैसा चाहिए होगा? एक हज़ार करोड़, पाँच सौ करोड़, इतना ही चाहिए, इससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। ये पाप की घंटी बोल बोल के एक सिंपैथी गेन करते हैं और बार बार जब मीडिया क्वेश्चन करती है इनको डेली वेजर को जी आगे
आप लोगों को पाप की घंटी बोला जाता है, कितना बुरा लगता है कि आप लोगों ने पहले भी अपनी पूरी ज़िंदगी दे दी है, कई लोगों की डेथ हो चुकी है, पर फिर भी अभी भी आप लोगों को पाप की घंटी कंसीडर करके अब की बात नहीं सुनी जाती।
देखो, इनको पता है जो पाप की घंटी बोलते हैं ना, इनको इतना भी पता है कि ग्राउंड में यही लोग वर्क कर रहे हैं। कुछ लोगों के आपने देखा होगा कल भी कश्मीर में एक आदमी की बिजली ठीक करते हुए ऊपर ही जल गया, लेकिन उसका टाइम इनको नहीं दिखा कि ये पाप की घंटी जो ग्रास रूट में काम करते हैं, ग्राउंड वर्क में, ये कौन लोग हैं। ये यही लोग हैं जो काम करते हैं और कोई काम नहीं करते। इनके घरों की जब तारें टूटती हैं, इधर तक हर एक मिनिस्टर को पता है कि इन, इन्होंने अपने घर में जब भी किसी की तार टूटे या पानी का कोई भी प्रॉब्लम होती है, ये डेली वेजर लोग ही करते हैं, कैजुअल लेबर ही करते हैं और कोई नहीं करता। इनको सब पता है। ये ऐसे ही एक ड्रामेबाजी कर रहे हैं। तो मीडिया जब पूछती है तो बोलते हैं कि मीडिया को पूछते हैं कि आप हमें बताएं कि इनका क्या किया जाए, लोग कोर्ट में चले जाएंगे। जे एक ड्रामेबाजी चलते कोई कोर्ट में नहीं जाएगा। अगर इन्होंने एस आर ओ सिक्सटी फोर पढ़ा हो, उसमें एक बिल्कुल लिखा कि जो लोग सात साल हो गए होंगे उनको परमानेंट किया जाए। एस आर ओ पाँच सौ बीस में बोला गया था कि जिन लोगों के प-, दस साल हो गए होंगे डिपार्टमेंट में उन लोगों को परमानेंट किया जाए। अगर इनको इतना नहीं पता है कि जो लोग दस साल सात साल के बाद एक परमानेंट का हक रखते हैं, एस आर ओ सिक्सटी फोर भी बोलता है, एस आर ओ पाँच सौ बीस भी बोलता है, तो फिर कहाँ से लोग जाएंगे कोर्ट में स्टे लेंगे? कोई स्टे नहीं लेना। जो खुद अपने मुंह से एक ही मैंने देखा पॉलिटिशियन जो पूरे हिंदुस्तान में जो खुद अपने मुंह से ही बोलता है कि बेरोजगार स्टे ले लेंगे कोर्ट में जाकर। इन्होंने एस आर ओ सिक्सटी फोर पढ़ा नहीं है डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी ने। अगर इन्होंने पढ़ा होता ना, या स्टडी की होती तो ऐसा कुछ नहीं बोलते। इन्होंने पढ़ना चाहिए एस आर ओ सिक्सटी फोर में क्या है, तो तब इनको पता चलेगा।
जी सर, आप कुछ कहना चाहते थे?
मैम, जैसे डॉक्टर जितेंद्र सिंह बार बार कह रहे हैं, जब वो डॉक्टर थे तब यही कैजुअल लेबर, पीडीडी के जो कैजुअल लेबर थे, उनका घर वहाँ ही है जहाँ उनका अभी बीजेपी कार्यालय के सामने, वहीं उनका घर होता था। तब उनको ये कैजुअल लेबर ज़्यादा आते थे अपनी लाइट के लिए। उस टाइम इनको ये नहीं था कि अब ये बन गए हैं, PMO हाउस में बैठ गए हैं तो ये बार बार कह रहे हैं ये पाप की घंटी है। उस टाइम ये क्यों उसी टाइम कैजुअल लेबर को बुलाते थे, उस टाइम जी जी करके बात करते थे कैजुअल लेबर से। आज ये पाप की घंटी कह रहे हैं, हमारे जो साथी हैं दिन ब दिन मर रहे हैं, हर रोज़ एक कैजुअल लेबर मर रहा है, वो भी कैजुअल लेबर वो मर रहा है कि जिसको पे भी नहीं मिल रही है, ना ही उसको बल्कि उसकी इन्होंने एनआईसी की है, वो लोग मर रहे हैं, फिर भी ये पाप की घंटी कर रहे हैं। यही लोग जो हैं सेवा कर रहे हैं, जैसे सरहद पे बीएसएफ कर रही है, सरहद के अंदर रह के यही लोग सेवा कर रहे हैं लोगों की भी और इन लोगों की भी सेवा कर रहे हैं। इनके घरों में भी हमारे कैजुअल लेबर जो है काम कर रहे हैं। लेकिन बड़ी शर्म की बात है, ये PMO है, यही लोग हैं जिन्होंने इनको वोट दिए हैं और जिताया है, और इनको ये होना है आने वाले टाइम में ये इलेक्शन अनाउंस कर रहे हैं। अगर हमारे मसले हल नहीं हुए, इन्होंने 15 जनवरी तक हमारे साथ वादे किए हैं, नहीं हुआ, अब डीडीसी इलेक्शन तो इन्होंने जीत ली, लेकिन आने वाले टाइम में इनको ये इलेक्शन जीतना बड़ा मुश्किल हो जाएगा।
आने वाले समय में इलेक्शन जीतना तो मुश्किल होगा, पर सबसे बड़ी बात ये है कि आपका जो कार्य करते हैं, जो लगातार आपके दरवाजे पर आते हैं, आपसे बात करते हैं, अपना हक लेते हैं, कोई भीख नहीं मांग रहे हैं, अपना हक ले रहे हैं, क्या आप उनको पाप की घंटी कहेंगे? ये एक सबसे बड़ा सवालिया निशान है। जब मीडिया उनके पास जाती है तो उनको सिर्फ एक बात कही जाती है कि आप अपना होमवर्क करके आइए, क्योंकि आप अपना सवाल जो है वो किसी और पार्टी के अलावा जो पार्टी आपसे बोलती है आप वो पूछते हैं। पर आखिरकार आज ये ही लोगों ने आपको बता रहे हैं कि आपने अभी तक एसआरओ पढ़ा ही नहीं है, और आप ये खुद मानते हैं कि ये लोग अगर बेरोज़गार हैं तो अभी तक इनको रोज़गार क्यों नहीं है, और ये लोगों की जो डेथ हो रही है उसका जिम्मेदारी कौन लेता है? क्योंकि आप इस समय जम्मू कश्मीर में इकलौते ऐसे लोग हैं, ऐसे व्यक्ति हैं जो अभी भी दिल्ली में हैं और आवाज़ दिल्ली तक पहुंचा सकते हैं। बने रहिए Jammu Parivartan के साथ। मुझे और अभिषेक जी को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।